नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's corner में। आज मैं लेके आई हूँ बैंगन की बहुत यूनिक वाली रेसिपी फ्रेंड, जो कि टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही इजी है और बहुत ही कम मसालों और तेल में बन के तैयार होता है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना प्लीज़ नहीं भूलिएगा। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है चार बैंगन, उसे हमने इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है, दो टुकड़ों में काट के तैयार किया। ये मीडियम साइज़ के बैंगन है, काटने से अंदर यदि कुछ कीड़े वगैरह हैं, ख़राब है, वो भी दिख जाएगा और ये जल्दी से पक भी जाएगा। तो इसे हमें करना है स्टीम, ना ही हम इसे रोस्ट करेंगे ना ही तवे में भूनेंगे, आज इसे हम भाप में पकाएंगे। उसके लिए कढ़ाई में मैंने एक गर-, गिलास पानी गर्म किया है स्टीमर में और उसके ऊपर से ये जो जाली वाला प्लेट होता है ना, उसके ऊपर बैंगन रख के इसे हम पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे स्टीम कर लेंगे। स्टीमर ना हो कोई बात नहीं, आप कढ़ाई में पानी डाल के उसके ऊपर कटोरी रख के किसी भी प्लेट में बैंगन को रख के आप इस तरह से स्टीम कर सकते हैं। और चाकू से चेक कर ले कि ये पका है कि नहीं, तो चाकू जब इजीली जाने लगे यानी ये पक गया है, इसको एक दो मिनट ठंडा होने देते हैं ताकि इजीली इसे छू सके और इसके जो छिलके हैं ना वो हम हटा लेंगे। बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं, जब ये अच्छे से पक गए हों तो छिलके भी अच्छे से ये निकल आते हैं। तो इस तरह करके हम सारे बैंगन को छिलके तैयार कर लेंगे ताकि जब हम लोग इसका सब्जी बनाए ना, या फिर आप इसे भरता भी बोल सकते हैं, वो बनाए तो काफ़ी स्मूथ बने और देखने में भी वो अच्छा लगे। तो सारे बैंगन को मैंने यहाँ पे छील लिया है, छिलकों को हटा लिया है। अब इसे इस तरह से चाकू से हम बिल्कुल बारीक काट लेंगे। आप चाहे तो मैसर से भी मैस सकते हैं, लेकिन जो बैंगन में रेसे होते हैं ना वो मैसर से बिल्कुल बारीक नहीं हो पाते और चाकू वो चाकू से काटने से ये बिल्कुल बारीक इस तरह से कट जाते हैं। तो चाकू से ही काट ले इस तरह से, बहुत ही आसानी से हो जाता है दो तीन मिनट में। तो बैंगन हमारा तैयार है। अब इसमें लगाते हैं तड़का। तो उसके लिए एक बड़ा चम्मच मैंने ले लिया है सरसों का तेल। आप कोई भी जो भी तेल खाते हो वो ले सकते हैं, बट सरसों के तेल में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। उसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच सरसों, एक लाल मिर्च डालेंगे, थोड़ी सी हींग भी आप ले सकते हैं इसमें, और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, और साथ ही डाल देंगे चार से पाँच लहसुन की कली, उसको भी बारीक काट लिया है, और दो तीन हरी मिर्ची को बारीक काट लिया है, और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे। ये जो बैंगन की रेसिपी है ना फ्रेंड्स, ये बहुत ही ईजी वाली है, झटपट वाली है। जब आपको कम तेल मसालों में कुछ अच्छा टेस्टी खाने का मन हो रहा होगा ना बैंगन से, तो इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं। प्याज और लहसुन को हमने अच्छे से भून लिया है। इस स्टेज पे हम लोग डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर। तो एक बड़े साइज़ का टमाटर को भी हमने बारीक काट लिया है। प्याज से थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में टमाटर लेंगे। बैंगन के साथ टमाटर का जो टेस्ट होता है वो काफ़ी अच्छा लगता है, तो टमाटर थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में ले। टमाटर को मिक्स कर दिया। अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और साथ ही डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। बैंगन में भी जितना नमक लगना है टोटल डाल देंगे। यदि अंदाज़ ना लगे तो आप बैंगन डालने के बाद भी नमक डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने नमक इसलिए डाल दिया ताकि प्याज और टमाटर भी जल्दी से गल जाए, और इसे हमने दो तीन मिनट के लिए भून लिया है मसालों को प्याज टमाटर के साथ। और आप देख सकते हैं कि प्याज और टमाटर भी सॉफ्ट हो गए। इस तरह से थोड़ा सा मैश कर लेंगे।
अब देखिए ये मसाला जो है बिल्कुल हमारा तैयार है। आप इसमें अपने मनपसंद के कोई भी मसाला डाल सकते हैं। यहाँ पे कड़ी पत्ता डाला जा सकता है, जो फ्लेवर ऐड करना चाहते हैं आप वो ऐड कर सकते हैं। अब ये मसाला भुनने के बाद इसमें हम लोग डालेंगे ये बैंगन और साथ ही डाल देंगे यहाँ पे किचन किंग मसाला। आप यहाँ पे कोई सब्जी मसाला डाल सकते हैं या फिर गरम मसाला भी डाल सकते हैं। कटा हुआ खूब सारा हरा धनिया डाल देंगे और इस बैंगन को अब अच्छे से हमें पका लेना है। ये बैंगन पूरी तरह से गल तो गई है, पक गई है, लेकिन इसमें सारे मसालों का टेस्ट आएगा तभी ये अच्छा टेस्टी लगेगा। उसके लिए क्या करना होगा ना, हमें सात से आठ मिनट इस बैंगन को पकाना होगा, लेकिन ढक के पकाएंगे और बीच बीच में दो तीन मिनट में एक बार ढक्कन हटा के चलाते ज़रूर रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से हमने सारे मसालों के साथ बैंगन को मिक्स कर दिया। अब इसे ढक के हम सात से आठ मिनट के लिए छोड़ देंगे फ्रेंड्स। और यहाँ देखिए पूरे सात से आठ मिनट के बाद मैंने बीच बीच में चलाते हुए इस बैंगन को अच्छे से पका लिया इस मसाले में। और देख के आप पता कर सकते हैं इसके कलर से, इसके टेक्सचर से कि ये बैंगन बहुत ही टेस्टी बनी है और अच्छे से ये पक गई है, घुल गई है। तो इस रेसिपी को आप चाहें तो दाल चावल के साथ, रोटी के साथ या फिर लिट्टी के साथ बनाएं फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगती है और काफ़ी यूनिक टेस्ट आता है। तो आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो जाते जाते लाइक करना प्लीज़ नहीं भूलिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई और आसान रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।